हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के channel the way of growth में। दोस्तों जैसे कि आप लोग मुझे फॉलो कर रहे हैं और मैं टेलीग्राम पे डेली मैसेज ये डाल रहा हूं कि आज मैं ट्रेड नहीं ले रहा हूं। अब देखिए पिछले तीन दिनों से, आज तेईस तारीख है, पिछले इक्कीस तारीख से मैंने कहा है कि आज कन्विक्शन ना आने की वजह से ट्रेड नहीं डाल रहा हूँ मैं। इक्कीस तारीख को मैं ट्रेड नहीं डाली, ठीक है। उसके बाद में मॉनिटरिंग कर ही रहा था मैं, जैसे मैं लाइव मार्केट में अपनी ट्रेड होती है वैसे ही मैं पूरी मार्केट को मतलब मॉनिटर कर रहा हूँ। उसके बाद में देखिए बाईस तारीख को भी, आज भी मैंने ट्रेड नहीं डाली। तेईस तारीख यानी तेईस तारीख को यानी आज, आज भी मैंने ट्रेड नहीं डाली। तो इसके पीछे वजह क्या रही है, मैंने आपको बताया कि मैं आपको वीडियो में समझाऊंगा। तो आज की वीडियो में मैं यही आपको बताने वाला हूँ कि आ, मतलब कैसे हम मार्केट को प्रिडिक्ट करते हैं और हम गलत भी साबित हो सकते हैं और सही भी साबित हो सकते हैं। इसके पीछे पूरी एक थ्योरी है, वो मैं आपको आज बताने वाला हूं। तो वीडियो को आप पूरा देखिए, आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आएगा कि इसके पीछे रीजन क्या है, क्योंकि तीनों दिन मैंने ट्रेड नहीं ली और हमारी स्ट्रेटेजी ने तीनों दिन हमें Profit दिया है, ठीक है, तीनों दिन Profit दिया है। और ये एक तरीके से मैं क्या सोच रहा था वो मैं आपको बताऊंगा कि मैंने ट्रेड क्यों नहीं डाली। देखिए एक बार मार्केट ने आपको Profit दे दिया और आप पोस्ट एनालिसिस कर रहे हो तो वहां पे आपको अरे यार मैंने ट्रेड ली होती तो काश मुझे इतना Profit हो गया होता, वो चीज़ आती है, ठीक है। तो जो पोस्ट एनालिसिस होती है ना, उससे मैं बहुत ज़्यादा इत्तेफाक नहीं रखता हूँ। हालांकि आज तीन दिन कंटिन्यूस हो गए और तीनों दिन Profit हुआ है, तो मुझे इस चीज़ का रिग्रेट नहीं है, क्योंकि हम पोस्ट एनालिसिस कर रहे हैं, मतलब हमारी ट्रेड हो गई है, Profit हो चुका है, तब हमें ऐसा लग रहा है। अगर मैंने, अगर इन्हीं दिनों में अगर एक दिन भी लॉस हो जाता तो फिर आपका एवरेज एक दिन का Profit एक दिन लॉस वो बैलेंस हो जाता, सिर्फ आप एक दिन के ही Profit में रहते अगर एक दिन भी लॉस हो जाता, ठीक है। तो वो उसके पीछे साइकोलॉजी क्या है वो मैं आपको समझाऊंगा। बाकी ओवरऑल मार्केट आप देख ही रहे होंगे, आज मार्केट में निफ्टी ने लाइफ टाइम हाई फिर से आज एक टच किया है, बाईस हजार नौ सौ तिरसठ, नौ सौ सड़सठ पे जाके क्लोज हुई है और इसने हाई जो बनाया है बाईस हजार नौ सौ तिरानवे का, मतलब मोटा मोटा तेईस हजार टच कर दिया है। हालांकि तेईस हजार पूरा टच नहीं किया, लेकिन तेईस हजार के आसपास के आसपास जो मार्केट पहुंच चुकी है, निफ्टी ने लाइफ टाइम हाई टच कर दिया। अच्छा, इसके पीछे रीजन <clears throat> क्या है, कुछ पर्टिकुलर स्टॉक ही भागे हैं जो निफ्टी ने लाइफ टाइम हाई टच किया है, लेकिन बहुत ज़्यादा पोर्टफोलियो में बहुत ज़्यादा <clears throat> इजाफा नहीं हुआ है, क्योंकि मेरे पोर्टफोलियो में बहुत सारे स्टॉक्स हैं लेकिन उसमें उतनी ज़्यादा अच्छी तेजी देखने को नहीं मिली है। स्टॉक्स अभी नीचे ही हैं, ये मार्केट भाग रही है। इसके पीछे रीजन क्या है, वो हो सकता है कि इलेक्शन की, इलेक्शन की वजह से कुछ हो रहा है और हो सकता है कि मार्केट अभी भाग रहा हो या फिर एक करेक्शन लेने की फेज में है। वो सब चीज़ें इलेक्शन से <clears throat> sorry गले में प्रॉब्लम अभी भी सही नहीं हो पाई है, <clears throat> दवाई डेली खा रहा हूँ लेकिन फ़ायदा नहीं हो रहा है। रिपोर्ट वगैरह भी करवाई है, उसके रिजल्ट्स आ गए हैं, उसके अकॉर्डिंग दवाई ले रहा हूँ, देखें कब तक सही होगा। ये प्रॉब्लम मुझे हो रही है। चलो ओवरऑल हम बात करते हैं, मार्केट में निफ्टी ने लाइफ टाइम हाई टच कर दिया है, स्टॉक्स अभी बहुत ज़्यादा नीचे ही है, कोई बहुत ज़्यादा उसमें हमें तेजी देखने को नहीं मिली है, तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखिए, एक रखिए यू मतलब यूफोरिया में मत आइए कि हम मार्केट हाई निकल गई तो हमने या कुछ मिस तो नहीं कर दिया, तो वो चीज़ ध्यान में रखिए। बाकी मार्केट में जो मैं आपको समझाने वाला हूँ कि भाई आ, किस तरीके से हम काम कर रहे हैं और साइकोलॉजी क्या है। अब सबसे पहले मैं आपको अप्रैल मंथ का और मई मंथ का Profit दिखाऊंगा, उसमें आपको समझ में आएगा कि अप्रैल में अप्रैल में मेरे साथ क्या होता है, सबसे पहले आप जाइए अप्रैल में, मैं आपको दिखाता हूँ, आप इसको बहुत ध्यान से देखने की कोशिश कीजिएगा। मैं 1 अप्रैल से लेकर 30 अप्रैल तक का डाटा पहले आपके साथ में शेयर करता हूँ, ठीक है। अब देखिए मैंने अप्रैल मंथ में जो Profit बनाया था 73 नेट, मतलब 80,000 बनाया था ब्रोकरेज कार्ड के, जो नेट Profit आता है वो seventy three thousand, 73,000 का मेरे पास नेट Profit था। बट ये मेरा Profit इतना कम नहीं था, उसके पीछे रीजन क्या है, देखो ये जो पिछली दो ये ट्रेड जो हुई थी इसमें जिस-, जिसमें मुझे ज़्यादा बड़ा लॉस हुआ था, उसमें अब क्या, कैसे हुआ था, पहले आप आओ मेरे पास ये वाला यहाँ तक जो है 9 तारीख 9 अप्रैल तक का डाटा आपको मैं दिखाता हूँ। 9 अप्रैल तक मेरे पास में कितना Profit था, 9 अप्रैल तक मेरे पास में 1,80,000 का Profit था, ठीक है। ये लगभग चार पाँच एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात दिनों में मैंने ट्रेड की, जिसमें से मैं चार दिन, पाँच दिन Profit रहा था, 2 दिन लॉस में रहा था, और नेट नेट मैंने 1,80,000 रुपये यहाँ पे बनाए थे। बट उसके बाद में क्या हुआ, अब मैंने क्या कहा था, पहले भी मैंने आपको बताया था कि अगर एक बार आपका कैपिटल के ऊपर 4 से 5% या 6% तक आ जाता है, उसके बाद में आप थोड़ा सा अपने ऊपर कंट्रोल रखो और वहां पे ज्यादा ट्रेड ओवर ट्रेड करने की कोशिश मत करो, क्योंकि आगे क्या होने वाला है आपको नहीं पता। अब जब मैं यहाँ पे था तब मुझे नहीं पता था कि आगे क्या होगा, मुझे लॉस होगा या Profit होगा, मुझे नहीं पता था। बट मैंने ट्रेड ली एज यूजुअल, जो मेरी स्ट्रेटजी है उसके हिसाब से मैंने ट्रेड ली। मैंने कहा चलो ठीक है हम आगे चलते हैं, क्या पता आरओआई मेरी और बढ़ जाए। बट क्या हुआ आप देखिए, उसके बाद में हम पूरी मंथ का लगाते हैं, ठीक है। मैंने जब ट्रेड ली यहाँ पे मुझे लॉस हुआ, ठीक है। उसके बाद में एक दिन ये ट्रेड नहीं हुई, उसके बाद में देखा तो कंटिन्यूस लॉस हुआ, उसके बाद में मुझे थोड़ा थोड़ा Profit हुआ। ओवरऑल जो है मेरा जो 1,80,000 का Profit था वो 73,000, मतलब 1 लाख यहाँ पे निगेटिव हो गया। तो अब यहाँ पे मैं क्या सोचता कि अगर मेरे पास जब डिसेंट Profit आ गया है तो मैं आगे का अब ना ट्रेड लूं या कम लॉट से ट्रेड लूं। यही तो मैं, अब साइकोलॉजी क्या है कि भाई यहाँ पे जब आपको लॉस हो गया है तो आपकी साइकोलॉजी ये कह रही है कि भाई जब आपका डिसेंट Profit आ गया था, आपका जो टारगेट था मंथली 5% का वो आपने अचीव कर लिया था, तो आप इतना एक्सपोजर क्यों ले रहे थे? यहाँ पे आप डबल डबल क्वांटिटी से जा रहे थे, मत लेते, सिंगल क्वांटिटी जाते या लॉट साइज अपना कम कर लेते। जब आपका टारगेट आ गया है तो आप ज़्यादा लालच क्यों करें? तो यहाँ पे तो साइकोलॉजी ये बनती है ना कि भाई हम जब हमारा टारगेट आ गया तो ज़्यादा लालच ना करें, और लालच किया तो आपको यहाँ पे लॉस हुआ और आप जो 1,80,000 आ रहा था वहाँ से आपने 1 लाख माइनस करवा लिया और सिर्फ 73,000 के आसपास ही आपको Profit हुआ। तो यही सेम चीज़ अब मैं आपको मई में दिखाता हूँ। अब यहाँ पे आइए, अब 23 मई, 1 मई से लेके अब यहाँ पे आइए, अब 1 मई से अभी तक का डाटा है, यहाँ पे जो मैंने ट्रेड ली, अब यहाँ पे भी देखो लगभग लगभग 1,75,000 के आसपास हम नेट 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 Profit में हैं, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 दिन ट्रेड की, जिसमें से एक दिन मेरा लॉस है, बाकी हर दिन Profit में। तो जो ये वाले 3 दिन हैं कंटिन्यूअस मेरे 3 दिन Profit में है। तो अब स्ट्रेटजी क्या होती है, देखिए कोई भी जो स्ट्रेटजी होती है उसकी जो एक्यूरेसी होती है वो 60 से 70% तक ही रहती है, उसके ऊपर उसकी एक्यूरेसी नहीं होती। कोई भी कोई कहता है कि ना 80% एक्यूरेसी, 90% एक्यूरेसी, ऐसा नहीं है। ये सब आपको एक मतलब एक तरीका है वो आपको मतलब अटेंशन पाने का, लेकिन ऐसा होता नहीं है। कोई भी स्ट्रेटजी अगर सही स्ट्रेटजी है तो वो 60 से 70% की उसकी एक्यूरेसी रहेगी, उससे ज़्यादा तो मुझे लगता नहीं है। तो जब आप देखो, जब आप 3 दिन कंटिन्यूस Profit में हो तो अगले दिन आप क्या सोचोगे भाई, अगले दिन हो सकता है कि आपकी जो सोच, यही सोच में आएगी जो प्रोबेबिलिटी है Profit होने की। देखो 3 दिन आप कंटिन्यूस Profit में हो, जैसे कि आप देखिए 1 2 3 देर कंटिन्यूस Profit में हो, हालांकि एक दिन ये छोड़ दो तो ये पिछला दिन भी Profit में है, ठीक है। एक वीक में सिर्फ एक दिन ही लॉस हुआ है, बाकी हर दिन आपका ग्रीन में है। तो जब हर दिन आपका ग्रीन में है तो अब आपका रेड में होने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा हो गई ना।
और ग्रीन में रहने की प्रोबेबिलिटी कम हो गई। तो उसी प्रोबेबिलिटी को ध्यान में रखते हुए मैंने कहा, 21 तारीख को मैंने कहा था कि अब मैं ट्रेड नहीं लूंगा, एक दिन मैं रेस्ट करूंगा, कि क्योंकि अब लॉस होने की प्रोबेबिलिटी बढ़ चुकी है। तो जब मैं कंटिन्यूस 3 दिन Profit में हूं तो अब चौथे दिन मेरी लॉस होने की प्रोबेबिलिटी बढ़ गई है, तो इस वजह से मैंने ट्रेड नहीं ली। मैंने कहा ठीक है आज मैं ट्रेड नहीं लेता हूं, जिस दिन लॉस हो जाएगा, अगर वो आज लॉस हो गया तो फिर उसके अगले दिन मैं ट्रेड ले लूंगा। और मान लीजिए अगर आज भी Profit हो गया, मतलब 21 तारीख को Profit हो गया, तो 22 तारीख को जब हम ट्रेड लेंगे तो उसमें अगर लॉस हो गया, क्योंकि उस 22 तारीख को प्रोबेबिलिटी 21 तारीख की कंपेरिजन में ज्यादा प्रोबेबिलिटी होगी लॉस होने की। जैसे जैसे दिन आपके बढ़ते रहेंगे वैसे वैसे, मान लो 21 तारीख को आपने काम नहीं किया, 21 तारीख को Profit हो गया, तो 22 तारीख को और ज्यादा हाई प्रोबेबिलिटी होगी लॉस होने की। और अगर आपने 22 तारीख में भी काम नहीं किया और उसमें भी आपका Profit हो गया, तो अब 23 तारीख को क्या होगी, कंपेरेटिवली और ज्यादा हाई प्रोबेबिलिटी हो जाएगी लॉस होने की। समझ रहे हैं ना इस बात को कि भाई इक्की-, देखिए इक्कीस ता-, मैं 3 दिन में पीछे कंटिन्यूस Profit में था और 21 तारीख को मैंने काम नहीं किया, तो यहाँ पे जो प्रोबेबिलिटी है लॉस होने की मान लीजिए, अ, 70% है, ठीक है। तो 22 तारीख को उसकी जो प्रोबेबिलिटी होगी, जो 22 तारीख को जो प्रोबेबिलिटी होगी वो उससे 70 से ज़्यादा हो जाएगी ना, 70 से 75% हो जाएगी लॉस होने की प्रोबेबिलिटी, क्योंकि पिछला दिन भी कंटिन्यूस Profit में जा रहा है। अब 22 तारीख को भी अगर आपका लॉस नहीं हुआ, ये भी ग्रीन में निकल गया, तो भाई 23 तारीख को तो प्रोबेबिलिटी और ज़्यादा हाई हो जाएगी ना लॉस होने की, 80% प्रोबेबिलिटी हो जाएगी। मैं एक, एक एग्जाम्पल बता रहा हूँ कि 70%, फिर 75%, फिर 80%, तो उसकी प्रोबेबिलिटी और हाई हो गई। तो अब 23 तारीख को भी मैंने नहीं लिया तो 23 तारीख को भी Profit हो गया। तो जो अब 24 तारीख यानी जो कल आएगा, अब आपको कि कल मैं ट्रेड लूंगा क्या, तो मैं डेफिनेटली कल ट्रेड नहीं लूंगा। क्यों नहीं लूंगा? अब मुझे पता नहीं है कि कल Profit होगा या लॉस होगा, मुझे नहीं पता, लेकिन मैं कल ट्रेड नहीं लूंगा। क्यों? क्योंकि जो, जो प्रोबेबिलिटी 23 तारीख को 80% प्रोबेबिलिटी थी लॉस होने की, तो अब 24 तारीख को लॉस होने की प्रोबेबिलिटी 85% हो जाएगी। आप बात को समझ रहे हैं ना, 85% हो जाएगी, यानी कि प्रोबेबिलिटी और बढ़ जाएगी और ज़्यादा हाई प्रोबेबिलिटी हो जाएगी कि भाई उस दिन लॉस हो, यानी 24 तारीख को, यानी कल लॉस होने की प्रोबेबिलिटी और ज़्यादा बढ़ जाएगी। और अगर कल भी अगर आपको लॉस नहीं होता है तो क्या मंडे को मैं ट्रेड लूंगा? नहीं लूंगा। क्यों? क्योंकि मंडे को तो 90% प्रोबेबिलिटी होगी कि उस दिन लॉस होगा, क्योंकि मार्केट में तो ऐसा तो नहीं है ना हर दिन Profit होगा, ऐसा तो कोई स्ट्रेटजी है ही नहीं कि जो 100% कहे मेरी 100% एक्यूरेसी है, ठीक है। तो आप पिछले, अब आप यहाँ पे देखिए 3 दिन आपने ये मैंने काम किया, 3 दिन मेरा Profit रहा, और अब 21 22 23 3 दिन और हो गया, यानी टोटल 6 दिन कंटिन्यूस ग्रीन में है मार्केट। मैंने काम नहीं किया, मार्केट को तो नहीं पता ना कि मैंने काम नहीं किया या मैं नहीं, मैं, मुझे थोड़ी इंडिविजुअल मार्केट देख रही है क्या इसने काम नहीं किया, ऐसा थोड़ी ना। तो मार्केट ने तो हमें Profit दिया, रिवार्ड दिया, लेकिन 3 दिन हम नहीं काम किए वो अलग चीज़ है, लेकिन हमने तो उसको वॉच किया, देखा कि हाँ 3 दिन मार्केट ने हमें Profit दिया, तो अब टोटल, टोटल 6 दिन हो गए कंटिन्यूस ग्रीन में। तो ऐसा बहुत ही कम दिन होता है कि 6 दिन कंटिन्यूस आपके ग्रीन में रहें और उसके बाद आपको लॉस होगा, होगा ही नहीं। तो अब मेरा, अब, अब आप कहोगे कि ट्रेड कब डालना है? ट्रेड डालना तब है जिस दिन आपको लॉस होगा, मतलब लॉस मतलब जिस दिन मार्केट में लॉस अगर आपकी स्टडी दिखाती है उसके अगले दिन आपको ट्रेड डालना है, तब आपकी प्रोबेबिलिटी विन होने की ज्यादा होगी, ठीक है। तो यही मैंने फंडा यहाँ पे लगाया था कि जब मेरा डिसेंट मेरा 5% पर मंथ के हिसाब से जो टारगेट था वो मैंने जब अचीव कर लिया है, तो इसी वजह से मैंने 21 तारीख को ट्रेड नहीं डाली, क्योंकि अब मैं फालतू का रिस्क क्यों लूँ। जिस दिन मैंने 21 तारीख को ट्रेड नहीं डाली थी तो ट्रेड डालने से पहले मुझे नहीं पता था कि 21 तारीख को Profit होगा।
ठीक उसी प्रकार से जब 22 तारीख को मैंने ट्रेड नहीं डाली थी, तो 22 तारीख को जब मैं ट्रेड नहीं डाला था तो अभी मुझे नहीं पता था कि आज ट्रेड में Profit होगा। और ठीक उसी प्रकार से 23 तारीख को जब मैंने ट्रेड नहीं डाली थी, यानी आज के दिन, तो आज के दिन भी ट्रेड डालने से पहले मुझे नहीं पता था कि आज की डेट में भी Profit होगा। तो तीनों दिन आपको Profit हुआ, ये एक मतलब फॉर्चुनेट है कि भाई मतलब अब मार्केट आपको रिवार्ड कर रही है, आपको दे रही है, बट मैं मार्केट में नहीं हूँ, दैट इज डिफरेंट थिंग. लेकिन उसकी जो एक्यूरेसी है, जो उसकी प्रोबेबिलिटी है लॉस होने की, वो धीरे धीरे डे बाय डे उसकी बढ़ रही है। तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि कल मार्केट में आपको लॉस लग जाए। अगर आपने तीनों दिन काम किया है तो मेरी आपको बहुत ही हाई रिकमेंडेशन होगी कि भाई कल फ्राइडे को आप ट्रेड मत डालना, उस कल की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा हाई है लॉस होने की। और कल भी अगर Profit हो गया तो, तो फिर तो मतलब फिर तो बिल्कुल पूरा वीक आपका जो है ग्रीन में जाएगा, फिर तो बहुत ही ज़्यादा फॉर्चुनेट आप हो। और फिर मंडे को बहुत ज़्यादा हाई प्रोबेबिलिटी होगी कि मंडे को लॉस हो। तो जिस दिन लॉस होगा उसके अगले दिन ही मैं ट्रेड लूंगा। और यही चीज़ मैं आपको समझाने वाला था कि देखो मैंने रिस्क इसलिए नहीं लिया क्योंकि मेरा, मेरा मंथ का टारगेट जो था वो अचीव हो चुका था और मैंने कहा कि अब मैं थोड़ा सा सेफ करना चाहूँगा, और सेफ की वजह से तीनों दिन कंटिन्यूस Profit हुआ है, तो इसी दिन इसी वजह से तीन दिन मैं, मैं नहीं काम कर पाया। देखो मंगलवार को Profit हुआ, ठीक है, मंगलवार की जगह पर अगर बुधवार को यानी कि बाईस तारीख को अगर लॉस हो जाता तो मंडे का Profit और सॉरी मंगलवार का Profit और बुधवार का लॉस दोनों बैलेंस हो जाते, ठीक है, दोनों बैलेंस होता है तो आपको जीरो जीरो हो जाता है ना। अगर एक जैसे कि आज, आज मान लो Profit नहीं होता, आज भी लॉस हो जाता, तो आज का लॉस और कल का Profit दोनों बैलेंस हो जाता, सिर्फ आपको एक दिन का Profit रहता। तो लेकिन ये तो बहुत ज़्यादा मतलब, मतलब क्या बहुत ही सरप्राइजिंग है कि कंटिन्यूस छः दिन आपकी ट्रेड जो है, आपकी स्ट्रेटेजी जो है आपको Profit दे रही है, तो बहुत ज़्यादा फॉर्चुनेट है, ऐसा जल्दी होता नहीं है। और यही चीज़ मैंने पिछले मंथ में की थी, मैंने ट्रेड ली ज़बरदस्ती, मैंने डबल डबल क्वांटिटी में ट्रेड ली, हेज करके ट्रेड ली, तो उसमें मेरा जो एक लाख अस्सी हज़ार का Profit था वो वन लाख से माइनस हो गया था और वहाँ पे सिर्फ मुझे सेवेंटी थ्री थाउजेंड का ही Profit मिला था। और वही चीज़ मतलब जो मैंने पिछले महीने से सीखा था वही मैंने इस महीने में अप्लाई किया है। और अप्लाई करने की वजह से क्या हुआ कि यहाँ पे जो मेरा एक लाख पचहत्तर हज़ार का Profit है, ये Profit और ज़्यादा इंक्रीज हो सकता था। इन तीन दिनों में मैं अगर अपना जो लॉट साइज है उसी लॉट साइज के हिसाब से काम करता तो एक लाख इसमें प्लस हो सकता था, इसमें एक लाख प्लस हो सकता था जो तीन दिन में मुझे Profit मिला, जो मार्केट ने Profit दिया। बट लर्निंग है, देखो दोनों महीने से आपको सीखने को मिला है कि देखो जब मार्केट में आप काम करते हो, थोड़ा सा अपना दिमाग लगाते हो, थोड़ा सा ह्यूमन इंटरफेरेंस होती है, तो वहाँ पे कुछ चीज़ें आपके फेवर में भी काम करती हैं, कुछ चीज़ें आपके फेवर में नहीं काम करती हैं। लेकिन उससे जो है सीखने को बहुत ज़्यादा मिलता है, लर्निंग होती है कि पिछले महीने से जो मुझे लर्निंग मिली थी वो मैंने यहाँ पे अप्लाई करने की कोशिश की, और यहाँ पे जो मैंने अप्लाई किया उससे मुझे जो लर्निंग मिली वो मैं आगे अप्लाई करूँगा, और वहाँ पे मैं अपनी एक्यूरेसी को और बढ़ाने की कोशिश करूँगा कि भाई किस तरीके से हमें काम करना चाहिए कि मार्केट को कोई प्रिडिक्ट नहीं कर सकता है। मैंने यहाँ पे मार्केट को प्रिडिक्ट करने की कोशिश की कि हाँ वो भी हाँ एक रूल है, स्ट्रेटजी है भाई, उसकी प्रोबेबिलिटी है तो प्रोबेबिलिटी धीरे धीरे उसकी बढ़ती रहेगी। जब कंटिन्यूस अगर लॉस देगा तो Profit होने की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएगी, और कंटिन्यूस अगर Profit देगा तो लॉस होने की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएगी। वही चीज़ मैंने यहाँ पे थोड़ी सी मैथ अप्लाई की है, और बहुत ज़्यादा कुछ मैंने नहीं किया है, बट वो तीन दिन मार्केट बहुत ही ज़्यादा जेनरस रही है, हमें Profit दिया है, वो अलग चीज़ है, ठीक है। तो इससे इससे सीखना है हमें, हमें रिग्रेट नहीं करना है कि यार तीन दिन यार काश काम किया होता तो हमें तीन दिन में अच्छा Profit और मिल जाता, बट उससे हमें सीखना है, लर्न करना है, रिग्रेट नहीं करना है, ठीक है। तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखना, यही चीज़ मैं आपको बताने वाला था। इसको आप समझने की कोशिश करो कि देखो मार्केट में आप रूल के साथ चलते रहोगे, मतलब एक गधे की चाल है कि भाई आपको बता दिया कि ऐसा आपको करना है, आप चलते चले जा रहे हो, चलते चले जा रहे हो, ठीक है। तो उसमें जो रूल के हिसाब से जो अभी आपको Profit और लॉस होगा वो आपको मिलेगा, लेकिन अगर आप थोड़ा सा सीख के, लर्निंग से, अपना एक्सपीरियंस लगा के कुछ चीज़ें अप्लाई करते हो तो वहाँ पे हो सकता है कि आप दूसरों से ज़्यादा रिटर्न बना पाओ या रिटर्न बना सकते हो। उसमें अगर आपकी गलती हुई तो वहाँ पे आपकी थोड़ी आरओआई कम भी हो जाएगी, और अगर आपने थोड़ा सा सीख लिया और थोड़ा सा अच्छे से अप्लाई किया उस चीज़ को तो आपकी आरओआई बढ़ सकती है, ठीक है। आपका रिटर्न जो है आपके इन्वेस्टमेंट पे वो बढ़ सकता है, ठीक है। तो मैंने इसी वजह से ये चीज़ किया था क्योंकि मैं अपने मंथ का टारगेट जो है अचीव कर चुका हुआ था। उसके बाद मैंने कहा ठीक है अब मैं थोड़ा सा सेफ रहूँगा, मैं इसको जाने नहीं दूंगा, इसको खोने नहीं दूंगा। और इसको उसके पीछे वजह यही है कि जब आपका लॉस हो जाए, स्ट्रेटजी लॉस दे, उसके अगले दिन अगर आप ट्रेड करोगे तो आपकी प्रोबेबिलिटी विन होने की ज़्यादा रहेगी। यही सोच के मैंने तीन दिन काम नहीं किया, लेकिन तीनों दिन स्ट्रेटेजी के हिसाब से लॉस नहीं हुआ, वो Profit में ही स्ट्रेटेजी निकली है। और यही वजह रही कि मैं तीनों दिन काम नहीं कर पाया, क्योंकि काम मैं तभी कर पाऊंगा जिस दिन लॉस होगा उसके अगले दिन ही काम करूंगा। लॉस किसी दिन हुआ नहीं तो मैं काम नहीं कर पाया, ठीक है। क्योंकि हर एक दिन जैसे जैसे एक एक दिन बढ़ेगा वैसे वैसे लॉस होने की प्रोबेबिलिटी बढ़ेगी। अब मैं प्रोबेबिलिटी पे काम कर रहा था, इस वजह से मैंने ट्रेड नहीं की, ठीक है। तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखना, ध्यान रखना। और टेलीग्राम पे मैं आपको यही चीज़ें सिखाता हूँ, मतलब सिखाता क्यों, बताता हूँ कि भाई आज ये वजह रही है, इस वजह से मैं ट्रेड नहीं कर रहा हूँ। और ऐसा नहीं है कि मैं यहाँ पे आपको मैं गलत साबित हुआ हूँ। पिछले हफ्ते जो मैंने काम नहीं किया था, मैं आपको पिछले हफ्ते का भी दिखा देता हूँ, बताता हूँ। ये जहाँ पे मैंने चार हज़ार रुपये बुक किया था, इस दिन भी मैंने आपको दस, दस मई है ना, दस मई को मैं आपको दिखाता हूँ। देखो दस मई को, ऐसा नहीं कि मैं गलत ही साबित हुआ, वहाँ पे मैं सही भी साबित हुआ था दस मई को, मैंने जब ट्रेड नहीं ली थी। ऐसा पिछली बार कई बार हो चुका। देखो दस मई को तो मैंने क्या लिखा था, no trade today from my side, मैं आज कोई ट्रेड नहीं कर रहा हूँ। आज ट्रेड लिए होते तो दोनों एसएल जाते बच गए। ये देखो, तो फ्राइडे को मैंने ट्रेड नहीं ली थी तो उसमें हमारे हमने बचाया भी पैसा, ऐसा नहीं कि बचाया नहीं। अगर आप एक लॉस नहीं लेते हो तो उसमें आपको डबल Profit होता है। एक तो ये कि जो आपने पिछले दिन कमाया है वो तो आपके पास रहता ही रहता है, जो आज गंवाने वाले थे वो आप नहीं गंवाते हो, आपका बैलेंस निगेटिव में नहीं जाता है, ब्रेक इवन पे रहता है। जो आप उस दिन लॉस कर सकते थे वो आपके पास पैसा बचा रहता है। तो ऐसा नहीं है कि हम हमेशा गलत ही होते हैं, कभी-कभी सही भी हो जाते हैं, ठीक है। तो इस, इसको अगर थोड़ा सा आप, मैंने पहले भी आपको कहा है कि अगर आप स्ट्रेटेजी के साथ में थोड़ा सा ट्वीक करोगे तो आप थोड़ा सा अपनी आर ओ आई, आर ओ आई को बढ़ा सकते हो और कुछ नहीं। और सबसे बड़ी बात यह है कि हमें ज़्यादा लालच नहीं करना, ये मैंने आपको पहले बताया, ज़्यादा लालच नहीं करना है। लालच करने से क्या होता है कि हमारे पास में जो होता है ना वो भी चला जाता है, ठीक है। वो नहीं जा, नहीं गया ये आपको पहले से नहीं पता है। पिछले, पिछले महीने में क्या था, जो हमारे पास था वो चला गया था, ठीक है। उससे लर्निंग ली, यहाँ पे हमने काम किया, लेकिन यहाँ पे फॉर्चुनेटली या कह लो अनफॉर्चुनेटली कह लो कि भाई बदकिस्मती रही कि हम उसमें नहीं काम किए, लेकिन वो हमें Profit ही दी, ठीक है, वो एक अलग चीज़ है, तो हमें उसका रिग्रेट नहीं होना है, ठीक है। ऐसे मार्केट में बहुत बड़े बड़े मूवमेंट होते हैं, बाई साइड में भी भाई सौ रुपये दस रुपये का प्रीमियम सौ रुपये दो सौ रुपये पहुंच जाता है, तो उसका हम रिग्रेट थोड़ी ना करते हैं कि यार दस रुपये बाई कर लिए होते तो सौ रुपये हो जाता, हमारा दस गुना कैपिटल हो जाता, तो वो चीज़ रिग्रेट नहीं, रिग्रेट नहीं करते हैं, ठीक है। लेकिन रूल्स को समझो, रूल्स के हिसाब से काम करोगे तो बेनिफिट होगा आपको, ठीक है। तो बाकी आप लोग भी बताइए कि भाई आप लोगों ने जो पोर्टफोलियो बनाया है उसमें कुछ आपके इजाफा मिला है, क्योंकि निफ्टी ने तो बहुत ल-, बहुत ज़्यादा हाई आज एक तरफा मार्केट रही है, लगभग डेढ़ से दो परसेंट तक की तेज़ी देखने को मिली है निफ्टी एंड बैंक निफ्टी में, ठीक है। तो बताइए आप लोग कि कैसा रहा आपका पोर्टफोलियो, और अगर आप लोगों ने काम किया है तो आप वो भी बताइए कि इन तीन दिनों में मैंने तो काम नहीं किया, मैंने तो पैसा नहीं बनाया, अगर आप लोगों ने पैसा बनाया है तो प्लीज़ आप कमेंट, कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताइए कि आप लोगों ने पैसा बनाया है, हाँ आप लोगों ने काम किया है, और बनाया है तो कितना पैसा बनाया है वो भी आप कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए, ठीक है। चलो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। फिर हम अभी थोड़ा और हम काम कर रहे हैं, थोड़ा सा तबीयत पे भी काम कर रहे हैं और थोड़ा सा स्ट्रेटजी पे भी काम कर रहे हैं। धीरे धीरे जब चीज़ें डेवलप हो जाएंगी वैसे वैसे हम आपके साथ में शेयर करते रहेंगे। बाकी आप Telegram Channel मुझे ज्वाइन कर लो यहाँ पे, और यहाँ पे मैं धीरे धीरे आपको अपडेट करता रहता हूँ, ठीक है। चलिए दोस्तों, थैंक यू वेरी मच।